हलो दोस्तों मैं सोरों मली का आप सब भीगा टोपिक स्टेड़ में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज के ओनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट में हम देखने वाले हैं सविधान के 30 ऐसे महत्पून परसन जो की एकजाम में बहुत बार पूछे जाते हैं तो प्लीज आप इस टेस्ट को पूरा एंड तक लगाएगा और 30 में से आप कितने सही कर पाते हैं वो मुझे कमेंट बोक्स में जरूर बतेगा अगर आपको टेस्ट पसंद आये तो प्लीज लाइक करिएगा अपने दोस्तों को भी सेयर करिएगा ताकि दूसरे स्टूडेंट की भी हैल्प हो सके और इससे पहले भी मैं सविधान पे कई टेस्ट ले चुका हूँ उनके लिंक नीचे डिस्क्रेप्शन बोक्स में दे दूँगा बहुत ही इंपोर्टेंट कोशन कवर के हैं सभी टेस्ट में भी तो उनको भी आप जरूर देख लेना बाकि अगर आप चाहते हैं डेली इसी तरीके से आपको उनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट की वीडियो साथ जाथ रीजिनिंग और मैथ की वीडियो मिलती रहे तो नीचे रेडिकल के बटन को दबा करके बैल आइकन को ओन कर लीजेगा ताकि आपके पास डेली नोटिफिकेशन पहुंच तरहे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टेस्ट को आपको हर एक कोशन में 5-6 सेकिंड दिये जाएंगे तो बिल्कुल सही अगर आप यहाँ पे राइट आंसर ओप्शन C लगा रहे हैं तो मुख्य मंत्री की जो नुक्ति की जाती है और राज्यपाल के द्वारा की जाती है ओप्शन C इस दर राइट आंसर कोशन नमबर 2 संग राज्य छेतरों का प्रसासन कौन चलाता है तो बिल्कुल सही है दोस्तो अगर आप उप्शन B लगा रहे हैं राजपती द्वारा तो बिल्कुल सही है राइट आंसर उप्शन B हो जाएगा कोशन नमबर 3 राज्य का राज्य पाल किसके परती उत्तरदाई होता है तो तीसरे का राइट आंसर बिल्कुल सही ओप्शन D राइट आंसर रहेगा राश्ट पती कोशन नमबर 4 कि इस राज्य में विधान सभा सदश्यों की संक्या सरवधिक है तो बिल्कुल सही है यहाँ पे 4 का राइट आंसर ओप्शन A हो जाएगा उत्तरपरदेश कोशन नमबर 5 विधान सभा एवं विधान परिशद के वर्स में कम से कम कितने अधिवेशन होने अनिवार्य है बहुत अच्छ अच्छे कोशन है आप साथी साथ राइट आंसर भी बताते रहें क्योंकि मैं आपको प्रोपर टाइम देता हूँ 5-6 सेकिंड जिसमें आप नीचे कमेंट बोक्स में आंसर बता सकते हैं अगर टेस्ट पसंद आ रहा है तो दोस्तों को भी शेयर कर दीजे जल्दी से बिल्कुल सही पांच में कराइटान सब बी हो जाएगा यानिकी दो ठीक है कोशन नमबर 6 तो इसमें बोला जा रहा है विधान परिशद के बारे में निमिन में से कौन सा कथन ऐस सत्य है तो दीखे पहले वाला ओप्शन सही रहेगा और ओप्शन भी बिल्कुल सही है आपका और आपका C भी यहाँ पर सही हो जाएगा यानिकी उप्रुक्स में से कोई नहीं इन में से कोई भी ऐस सत्य नहीं है सारे सत्य है ठीक है चले कोशन नमबर 7 पा जाएगे ओप्शन D हो जाएगा भई ठीक है कोश्य नमबर 7 सविधान के अनुच्छे 370 के दुआरा किस राज्य को विशेश राज्य का दर्जा प्राप्त है तो ये बच्चे बच्चों को पता है राइट आंसर हरे कानची ये कमेंट बुक्स में तो बिल्कुल सही है साथवे का राइट आंसर सी हो जाएगा कोश्य नमबर 8 वर्तमान में भारत में कितने राज्यों में विधान परिशद कार्यरत है तो बिल्कुल सही आठवे का राइट आंसर ओप्शन डी हो जाएगा कोश्य नमबर 9 राष्ट्य विकास परिशद की बैठक में राज्य का परतिनिदित कोन करता है तो नोवे का राइट आंसर यहाँ पर ओप्शन ए हो जाएगा ठीक है दोस्तों कोश्य नमबर 10 राज्य का परतिनिदि अधिकारी कोन होता है तो कोश्य नमबर 10 का राइट आंसर ओप्शन सी हो जाएगा कोश्य नमबर 11 भारत के सरवुच नियाल्य में नियाधिसों की कुल संख्या है तो यह कोश्य मैंने अभी भी आपको कराया था 3-4 दिन पहले ही सायद और यह बिल्कुर सही है ग्यारवे का राइट आंसर यहाँ पर C हो जाएगा ठीक है चले नेक्स कोश्य नमबर 12 है सरवुच नियाल्य के मुख्या नियाधिस की नियुक्ति कौन करता है तो बिल्कुर सही बारवे का राइट आंसर ओप्शन A हो जाएगा कोश्य नमबर 13 भारत के सरवुच नियाल्य का नियाधिस कितनी उमर तक अपने पद पर बना रह सकता है तो 13 का राइट आंसर बिल्कुल सही है अगर आप ओप्शन D लगा रहे हैं दोस्तो राइट आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताते रहें सरवुच नियाल्य के पर्थम मुख्या नियाधिस कौन थे बिल्कुल सही है यहाँ पर 14 का राइट आंसर ओप्शन B हो जाएगा कोश्चन नमर 15 सविदान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसे प्राप्त है 15 का राइट आंसर यहाँ पर ओप्शन C हो जाएगा कोश्चन नमर 16 सरवुच नियाल्य की पहली महिला नियाधिस थी तो बिलकुल सही है दोस्तो सोलवे का राइट आंसर ओप्शन B हो जाएगा कोश्चन नमर 17 नियमिन में से भारत के किस मुख्या नाधिस ने राज़्पती के रूप में काम किया तो बिलकुल सही है यहाँ पे 17 का राइट आंसर ओप्शन A हो जाएगा ठीक है दोस्तों कोश्चन नमर 18 भारत में सरवुच नियाल्य की स्थापना हुई थी बिलकुल सही 28 का राइट आंसर ओप्शन D हो जाएगा कोश्चन नमर 19 सरवुच नियाल्य के नियाधिसों की संख्या में व्रद्धी करने की सक्ति किसके पास है तो बिलकुल सही दोस्तों 19 वे का राइट आंसर ओप्शन B राइट हो जाएगा कोश्चन नमर 20 भारत में न्याय पालिका है तो देखें यहाँ पे बिलकुल सही है 20 वे का राइट आंसर A हो जाएगा 21 भारत में कुल कितने उच नियाल्य है तो देखें यहाँ पे इसको मैं कर लेता हूँ 25 ओप्शन को क्योंकि अभी जो रिशेंट्सली एक निया हाई कोट बना है आंद्रपर्देश में सेपरेट हाई कोट बन गया है ठीक है तो यह अभी बनाये 2019 में ही तो आपके 25 हो गए है ठीक है तो अब टोटल नंबर ओफ हाई कोट कितने है उच नियाल्य कितने है इंडिया में 25 तो इसको याद रखेगा ठीक है बई चलिए नेक्स्ट कोशन है इसको मैं करेक्ट कर दूँगा बाद में नेक्स्ट आपका उच नियाल्य के मुख्य नियाजीस की नियुक्ति कोन करता है तो 22 का रहेट आंसर बी हो जाएगा कोशन नंबर 23 उच नियाल्य के नियाजीस किस आयू तक अपना पद धारन कर सकते हैं तो 23 का राइट आंसर जो रहेगा आपका उप्शन सी हो जाएगा ठीक है दोस्तों कोशन नंबर 24 थोड़ा जूम कर लेते हैं उच नियाल्य का मुख्य नियाजीस अपना त्याग पत्र किसको देता है तो देखे 24 का राइट आंसर ओप्शन ए हो जाएगा बिल्कुल सही आप सभी इसका राइट आंसर लगा दिया होगा 25 उच नियाल्य के मुख्य नियाजीस के पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन है तो 25 का राइट आंसर ओप्शन डी हो जाएगा कोशन नमबर 26 निमिन में से किस उच नियाल्य की अधिकारिता सर्व अधिक छेत्रों पर है बहुत अच्छा कोशन है ये तो गोहर्टी हाई कोट की सबसे अधिक है ओप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा कोशन नमबर 27 भारत के सविदान के अंतरगत कितने परकार की आपत कालीन वेवेस्थाएं दी गई है तो ये भी आपको पता होगा आंसर आना चीए बहुत बिल्कुल कमेंट बोक्स में ठीक है तो ओप्शन C राइट आंसर हो जाएगा तीन तरीके की ठीक है कोशन नमबर 28 सविदान के किस अनुच्छेद के तैत राश्टिय आपात काल की उद्गोशना राश्पती करता है बिल्कुल सही है आपका 28 का राइट आंसर ओप्शन A हो जाएगा कोशन नमबर 29 यूद या बाहरे आकर्मन के कारण की गई आपात काल की गोशना का सांसर द्वारा अनुमोधन होना चाहिए तो 29 का देखें या पर राइट आंसर बिल्कुल सही है A राइट आंसर हो जाएगा कोशन नमबर 30 राश्टिय आपात काल की गोशना देश में अभी तक कितनी बार की गई है तो राश्टिय आपात काल की गोशना कितनी बार की गई है जल्दी से option बताईए A, B, C, D में से कौन सा होगा तो यहाँ पर right answer जो रहेगा C रहेगा ठीक है दोस्तों तो I hope कि आपको यह test पसंद आए